बात है।
तो ये हिंदुओं का जो हुआ है वो हिंदू हमारे हैं भाईजान, वो कोई बाहर से नहीं आ गए
आबिद भाई आपको भी केस का टोटल नहीं ना पता, डिटेल में नहीं पता, ऐसे ही ऑडियंस को भी उस तरीके से नहीं पता, जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें पता चलेगा। आप
पिछले काफ़ी देर से। लेकिन शोएब भाई वो मेरी बात मान नहीं रहे थे। देखिए शोएब भाई, नहीं भाई जो सीरियस बात है ना वो आप करें, आप हर बात बार इस बात को घुमाते हैं, मैंने नहीं इस बार घुमाने देनी, जान के मैंने ऑन कैमरे में ये बात शुरू की है।
छोड़ें आबिद, ठीक है।
देखिए मुझे आपसे गिला शिकवा है वो रहेगा, अगर आप मेरी बात नहीं मानते, अगर आप मेरे कहने पे वो वीडियो नहीं चलाते, अगर मेरे कहने पे वो काम आप नहीं करते, तो आप यकीन मानिए मैं ऑन रिकॉर्ड ये बात कर रहा हूँ कि मुझे हो सकता है अपना यूट्यूब चैनल बनाना पड़े जिसके जिसके पैसे भी ना आते हों, ऐसा चैनल चाहिए मुझे।
<laughs>
जी
डीमोनिटाइज हो वो। और मुझे यहाँ से कॉल आ रही है कि आप वापस आओगे तो देख लेंगे। लो जी वापस आ गया हूँ, जिसने जो करना है करे ओपनली, लेकिन मर्द का बच्चा बने, सामने आके करे, पीठ से वार ना करे।
आप किसी हिंदू से उधर बात कर रहे थे तो वो अपनी लैंग्वेज में कहता है माशाअल्लाह, अस्सलाम वालेकुम, मतलब मुसलमानों की वर्डिंग यूज़ करता है।
हम्म,
अब इस चीज़ से आप अंदाज़ा कीजिए कि उन लोगों को ये चीज़ें करनी पड़ती हैं, उनके लिए मजबूरी है। अगर वो बाहर निकल के अस्सलाम वालेकुम नहीं करेंगे तो लोग उनसे नफ़रत करेंगे। आप इस चीज़ को देखिए ना कि वो कितने मज़लूम और कितने बेचारे हो चुके हैं pakistan के बीच में कि लोग उनके बर्तनों में पानी पीना पसंद नहीं करते।
हम्म,
आपने देखा नहीं कि लोग, मेरी तरफ से आपको, आपकी पूरी टीम को, अली भाई को, आप सबको कराची की आने जाने की टिकट के जो आपके चार्जेस लगे हैं वो मेरी तरफ से है, दिल से है, कोई दिखावा नहीं है, ये दिल से है।
कहीं नहीं। ओ जबरदस्त। पता है कितने लोग गए थे और कितने पैसे लगे हैं? पता है कितने लोग थे और कितने पैसे लगे हैं? दे देंगे किसे कर सके।
आप आज़ादी से सारे सिलसिले करेंगे, जब आप आज़ाद ही नहीं हुए, जब आप अपने इबादत खुल के कर ही नहीं सकते हो, तो फिर क्या फ़ायदा हुआ हमें इन चीज़ों को लेके।
हम्म, हम्म,
और pakistan इस टाइम जिस लेवल पे हमें ले आए हुए हैं ना, जिस लेवल पे हमें कर दिया गया हुआ है, ये सर चंद महीने गुजर लेने दें, सांस लेनी मुश्किल हो जाएगी आम आदमी के लिए।
ठीक हो गया। लेकिन अल्लाह ताला खैर करे हमारी। जी तो दोस्तों मैं हूं Sohaib Chaudhary और आप देख रहे हैं मेरा और आपका YouTube channel Real Entertainment TV। Karachi के बाद अब मैं आ चुका हूं लाहौर में, और लाहौर आने में सबसे पहले जो मैं हम इंटरव्यू करने वाले हैं आबिद अली भाई का इंटरव्यू करेंगे इस टाइम।
आ गया, आ गया मेरा यार शोएब चौधरी। आ छोड़ो यार, मेरी सुनो शोएब भाई, बात सुने, बात सुने, यकीन करें और सर करते हैं सलाम दुआ, लेकिन इस टाइम आपने ना इंसानियत का दिल जीत लिया है।
और <laughs> सलाम दुआ तो हो जे। बहुत शुक्रिया।
यकीन करें शोएब भाई, अल्लाह जानता है, दिल से बोल रहा हूँ कि अब मुझे खुशी होती है और मुझे फ़ख्र फील हो रहा है कि किस चैनल पे मैं इंटरव्यू देता रहा हूँ। आप यकीन माने, अगर देखिए, देखिए बात सुनिए, pakistan की मेन स्ट्रीम मीडिया, pakistan के बड़े बड़े लोग, pakistan के जो रिच लोग थे वो नहीं बोल सके उस बात के ऊपर।
जी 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 जी
कौन बोला?
ठीक है।
Sohaib Chaudhary। और Sohaib Chaudhary, ये अल्लाह ने आपको हिम्मत दी है, यकीन मानिए मुझे किसी को दिखाने या समझाने की ज़रूरत नहीं है, सबने समझ लिए वीडियो से, लेकिन दिल से
ओ भाई ठीक है, लेकिन इतना इतना मोहब्बत, इतनी प्यार थी, एयरपोर्ट से लेने ही आ जाते, हम ही आपके पास आए हैं फिर भी।
सर उसके बारे में भी आपको बताएंगे, उसके बारे में भी ज़रा राम राम से बताएंगे हर बातें।
<laughs> ठीक है।
लेकिन पता है क्या शोएब भाई, सबसे बड़ी बात ये है, देखिए कितने यूट्यूबर हैं pakistan में, कितने लोग हैं, किसके लिए काम कर रहे हैं?
हाँ हाँ।
पैसे के लिए काम कर रहे हैं। ज़्यादातर उनकी व्यूवरशिप, सर सुनिए, ज़्यादातर व्यूवरशिप उनकी कहाँ से है? वो सबको पता है कौन से मुल्क से है, कहाँ से आ रही।
ठीक है।
आप उनके लिए इकट्ठे नहीं हुए, आप उनके लिए खड़े नहीं हुए। अच्छा उधर देखें आप, तनहा सिर्फ एक ही यूट्यूबर खड़ा हुआ है, उसे ही सिर्फ प्यार था, उसे सिर्फ मोहब्बत थी।
ठीक है।
इसका मतलब ये है कि सच कौन बोलता है और झूठ कौन बोलता है, हर इंसान के सामने ये बातें आ जाती हैं।
आबिद भाई, आबिद भाई, हमने मोहब्बत की बात करनी है यार, मोहब्बत की बात करनी है, छोड़ें जिसने जो किया, हमने अपने तौर पे रिक्वेस्ट की थी, मतलब ठीक है जिन्होंने जो किया, कोशिश की नहीं की, वो आज इस बात को नहीं डिस्कस करेंगे।
अगर मेरे बस में होता सर, सर शोएब भाई, मेरे बस में होता ना, मेरे बस में होता, जैसे पीस के अवार्ड होते हैं, जैसे तमगा इम्तियाज़ होते हैं, आप यकीन कीजिए कि इस किस्म का अवार्ड मिलता आपको।
मैं जी जी। हाँ हाँ।
पूछें क्यों?
<laughs>
क्योंकि आपकी आवाज़ सिंध पार्लियामेंट में भी चलेगी, असम्बली तक आपकी बात गई है, बड़े बड़े जो मिनिस्टर थे वो हिले हैं आपकी बात से।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
अब मुझे ये बताइए कि उस मिनॉरिटी को, उस मेजोरिटी को आप उधर ही रखते, ना उधर कोई मीडिया जाता है, ना उधर कोई चैनल जाता है, इतने बड़े जो बकवास करते हैं लोग, ये नहीं उधर पहुंच सके।
हम्म हम्म।
सिर्फ एक Sohaib chaudhary ने बात उठाई, लाखों लोगों ने वो बात देखी, आपके पार्लियामेंट में गई, आपके थानों में गई, बड़े बड़े पावरफुल लोग जो बात को सुनना नहीं चाह रहे थे उन लोगों तक वो बात गई।
उन आबिद भाई इधर मैं एक चीज़ ये क्लियर करना चाहता हूँ, मैं जिससे भी अब मिल रहा हूँ बहुत लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं कि Sohaib chaudhary ने अकेले ने ये कर दिया या कोशिश कर दी, मिनॉरिटीज़ के साथ खड़ा हो गया। और भाई देखें, ये क्रेडिट सारा मैं अपने ऊपर नहीं लेना चाहता। सबसे पहले तो मेरी टीम है, ये लोग हैं, एडिटर हैं या जो भी प्रॉपर टीम है, उनका भी बहुत बड़ा रोल है मेरे साथ खड़े हुए, और उससे बड़ा रोल सर ऑडियंस का रोल है। मैं ये बड़ी ईमानदारी से, और मैं ये समझता हूँ अगर किसी ने कोई अच्छा काम किया हो, किसी ने किसी को नेक काम में सपोर्ट किया हो, तो उसे अप्रिशिएट करना चाहिए। Let's suppose मैं वहाँ पे जाके वीडियो बना रहा था, मुझे इतने लोग ना देखते, इतने लोग मेरे साथ स्टैंड ना लेते, तो बिलीव मी शायद मैं दूसरी से तीसरी वीडियो ना बना पाता, तीसरी से चौथी वीडियो ना बना पाता।
देखिए आपकी आपकी आवाज़ जो है ना, ये कैमरा और ये माइक आपकी पावर है, पूरी दुनिया इस बात को सुनती है, ये आपको समझ आई बात।
ऐसे ही है।
अगर आप, मैं मेरी बात को समझिए, अगर आप उधर जाके आठ दिन अपने घर वालों से दूर ना होते, दस दिन उधर जाके ना आप बैठते, ना आप उधर बैठ के बात करते, तो क्या ये बात पार्लियामेंट तक जानी थी? क्या ये बात दूर दूर तक जानी थी? इस तरह के कई वाकयात हो चुके हैं भाई। Sir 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 Sindh assembly
पार्लियामेंट तक नहीं, पार्लियामेंट नहीं, सिंध असम्बली तक जो वहाँ के मिनिस्टर हैं उन्होंने हमारी बात को उठाया, और ये हमारी वीडियो भी मतलब
sir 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 इस तरह के कई वाकयात हो चुके हैं जो ऐसे खुले और ऐसे ही दफन हो गए, जिनका किसी को पता ही नहीं चला।
ठीक है,
तो मैं क्यों ना अप्रिशिएट करूं इस बात के ऊपर कि यार ये बात कहाँ कहाँ तक नहीं उठी, कौन कौन सी जगह पे नहीं उठी।
ऐसे ही है,
आप ये देखिए ना कि मेन स्ट्रीम मीडिया जिस मुल्क का चुप हो इस कम्युनिटी इन लोगों के ऊपर, तो इधर एक यूट्यूबर जाता है और प्रॉपर एक बात करता है और बड़े लोगों को तकलीफ, अपने ही यूट्यूबरों को तकलीफ भी होती है उस चीज़ को लेके।
ऐसे ही है।
मुझे सिर्फ ये बताइए कि किसी का कुछ ले लिया आपने, आपने तो मदद की जाके।
और आबिद भाई, आबिद भाई मुझे ये बताएं, ये जिन्हें हम मिनॉरिटी मिनॉरिटी हिंदू हिंदू कहते हैं, एक तो ये है कि वो पाकिस्तानी है, हिंदू बाद में होंगे, वो पाकिस्तानी।
जी, सबसे बड़े सबसे बड़े।
और जिस मंदिर की हम बात करते हैं जी हिंदुओं का मंदिर, वो मैं ये मैं पहले भी बड़ी दफ़ा कह चुका हूँ कि वो मेरे pakistan की प्रॉपर्टी बिल्डिंग है, बिल्कुल बिल्डिंग वो हमारी है,
हमारा मंदिर है भाईजान, वो हमारे pakistan का मंदिर है, वो हमारा मंदिर है, वो बिल्डिंग हमारी, तो हिंदू भी हमारे, हिंदू कौन से?
ऐसे ही है
आप यकीन कीजिए वो हिंदू पता कौन है जो pakistan बनने से पहले के उधर बैठे हुए हैं, यानी कि हमसे ज़्यादा पाकिस्तानी वो लोग हैं।
बिल्कुल।
हम लोग तो माइग्रेट करके आए, हम लोग तो पैदल चल के आए, हम लोग तो बसों में आए india को छोड़ के, ठीक है, ऑलरेडी यहाँ पे थे।
कुछ था हमारे पास तब या कुछ नहीं था, वो लोग तो ऑलरेडी यहाँ पे रह रहे थे।
अच्छा शोएब भाई, एक बात और, मुझे जो बात मेरी ना, जो आपने काम इतना अच्छा किया है, मुझे मेरे गिले शिकवे, मेरा गुस्सा सारा ठंडा हो गया आपके ऊपर।
शुक्र है हो गया, नहीं तो आपको गुस्सा अक्सर ही रहता है।
मुझे नहीं नहीं सर, वो सुनिए, मैं आज इस बात को लेके ऑडियंस के सामने करना चाहता हूँ कि ऑडियंस को भी आपके बारे में भी पता चल जाए। एक बात ऐसी थी जो शोएब भाई के साथ ना मेरे इख्तलाफात चल रहे थे पिछले काफ़ी देर से, लेकिन शोएब भाई वो मेरी बात मान नहीं रहे थे। देखिए शोएब भाई, नहीं भाई, जो सीरियस बात है ना वो आप करें, आप हर बात बार इस बात को घुमाते हैं, मैंने नहीं इस बार घुमाने देनी, जान के मैंने ऑन कैमरे में ये बात शुरू की है।
छोड़ें आप ही, ठीक है।
देखिए, मुझे आपसे गिला शिकवा है वो रहेगा, अगर आप मेरी बात नहीं मानते, अगर आप मेरे कहने पे वो वीडियो नहीं चलाते, अगर मेरे कहने पे वो काम आप नहीं करते, तो आप यकीन मानिए मैं ऑन रिकॉर्ड ये बात कर रहा हूँ कि मुझे हो सकता है अपना यूट्यूब चैनल बनाना पड़े जिसके जिसके पैसे भी ना आते हों, ऐसा चैनल चाहिए मुझे जी, जिसके पैसे भी ना आते हों।
<laughs> डीमोनेटाइज हो वो, ठीक है।
या हो सकता है मुझे किसी और चैनल पे बैठ के वो बातें करनी पड़े। ये भी हो सकता है कि आपका मेरा ये इंटरव्यू लास्ट हो। देखिए शोएब भाई, आप वार्निंग समझ लें।
अच्छा, ये वार्निंग दी जा रही है मुझे एक किस्म की, मतलब आबिद भाई देखें, हर एक का अपना अपना माइंड है। मैं यहाँ पे सीरियस होकर बात करूँगा और जिस बात की आप बात कर रहे हैं, मतलब जिस टॉपिक की तरफ या जिस चीज़ का आप हवाला दे रहे हैं, बिलीव मी हर एक का अपना कंसेप्ट है कि मैं नहीं चाहता कि किसी का भी नुकसान हो मेरी वजह से, किसी जो लोग किसी पे यकीन करते हैं या ये चीज़ें किसी का यकीन टूटे,
<clears throat> शोएब भाई, इस बात पे मैं आपके साथ कंप्रोमाइज़ नहीं करूंगा, ठीक है। मुझे जो करना है वो फिर मैं इंशाअल्लाह करूंगा, आपको करके दिखाऊंगा। देखिए कोई बात, नो प्रॉब्लम।
आपकी मर्जी है,
देखिए हमेशा आप मेरे शोएब भाई का जो है ना वो प्लान ये होता है कि हमेशा सच के साथ खड़े होना।
ठीक है।
अगर आप इस जगह पे मेरे साथ खड़े नहीं ना होंगे शोएब भाई, तो मुझे हमेशा आपके साथ गिला शिकवा रहेगा, इस चीज़ को लेके तकलीफ रहेगी।
आबिद भाई मैं मैं ये कह रहा हूँ कि खुशी का मौका है, इसके ऊपर यही चीज़, ये खुशी के बारे में आप मेरे से ये पूछे वहाँ पे कैसा मेरा एक्सपीरियंस रहा।
हाँ जी बिल्कुल, अभी पूछना है सर, पूछना है।
ये जो चीज़ें हैं ये नेगेटिव चीज़ें हैं, मैं नहीं चाहता। और इवन मैंने ये दो तीन दिन पहले जब मैं सिंध में था, एक वीडियो मैंने रिकॉर्ड की, थोड़ा गुस्से में था, उसके लिए भी मैं सबसे सॉरी करता हूँ, हर एक से सॉरी करता हूँ। हालांकि वो किसी एक के लिए वीडियो नहीं थी, वो तमाम यूट्यूबर्स के लिए थी और किसी एक को अनसब्सक्राइब करने का नहीं मैंने बोला। बहुत से लोगों ने उसके ऊपर रिएक्शन लिया और मतलब यही कहा गया कि सोहेब ने अनसब्सक्राइब करने का अनसब्सक्राइब करने का बोला है। काइंडली अगर आप उस वीडियो को पूरा देखें, मैंने ये बोला था कि अगर वो मिनॉरिटीज़ के साथ, अगर वो हिंदू कम्युनिटी के साथ नहीं खड़े होते तो अनसब्सक्राइब करें। और साथ ये भी बोला था कि अगर आपको मेरी ये बात गलत लगती है तो मुझे अनसब्सक्राइब करें। मैंने तो ये पूरी बात ये थी, लेकिन खैर जिसने जो चलाया,
आपका मिशन जो होता है ना वो हमेशा ठंडे रहने वाला, पीस पे रहने वाला, मेजोरिटी को लेके चलना होता है। लेकिन शोएब भाई किसी जगह पे बात करनी भी होती है, ऑडियंस जो आपको लाइक कर रही है, जो आपको पसंद कर रही है, अगर जो आप पे यकीन और प्रॉपर भरोसा करती है जो आपके ऊपर, अगर हम उन लोगों को सच ना बता सकें तो फिर हमारा ही टीवी पे आना, मीडिया पे आना, यूट्यूब पे आने का फ़ायदा कोई नहीं है।
यकीन करती है।
अच्छा एक और चीज़ मैंने,
ऐसा सच जिससे नफ़रतें बढ़े, मैं समझता हूँ सच को ठीक, ऐसे ही है।
चलें शुएब भाई वो उसको वाइंड अप करते हैं, वो करेंगे, आपको दिखाएंगे, करेंगे सारा कुछ।
चलें आपकी मर्ज़ी, आपका दिल की आप अपना यूट्यूब चैनल बनाएँ, हम तो यही रिक्वेस्ट करेंगे कि आप हाँ, हाँ।
भाई मुझे कोई रोक नहीं सकता, मैं अभी जाके किसी और को इंटरव्यू दूं या अपना चैनल बनाऊं, मुझे कौन रोक सकता है, लेकिन मेरे पास टाइम नहीं है, मैं बिजनेसमैन आदमी हूँ।
बिल्कुल आप
अच्छा एक और चीज़ लेके मैं बड़ा खुश था, बड़ा अप्रिशिएट कर रहा था आप लोगों को, और दिमाग में सोचा हुआ था, निकल गई दिमाग में, अभी याद आ गया फौरी। इस चीज़ के ऊपर आपकी पूरी टीम को जो आप काम करके आए हो ना, जो आपने मुसलमानों का नाम रोशन किया है, इंसानियत का नाम रोशन किया आपने पूरी दुनिया में बताया कि इंसानियत किस चीज़ को कहते हैं, उस चीज़ को लेके मेरी तरफ से आपको, आपकी पूरी टीम को, अली भाई को, आप सबको कराची की आने जाने की टिकट के जो आपके चार्जेस लगे हैं वो मेरी तरफ से है, दिल से है, कोई दिखावा नहीं है, ये दिल से है।
ठीक है। हो ज़बरदस्त। पता है कितने लोग गए थे और कितने पैसे लगे हैं? पता है कितने लोग थे और कितने पैसे लगे हैं, दे देंगे?
आबिद भाई को इजी नहीं लेना।
<chuckles>
आबिद भाई पिछले दिनों तड़प रहे थे, ए, इंडिया में ना गाड़ी है आल्टो, वो आपको भी पता है गाड़ी का सीन क्या है।
हाँ, हाँ, हाँ। जी, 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 बिल्कुल आपने
इंडिया <laughs> इंडिया में गाड़ी है आल्टो साढ़े तीन लाख रुपए की लेटेस्ट, मैंने यूज़ में बाईस लाख रुपए की ऑटो आल्टो जो है वो ख़रीदी है।
ऐसे ही है। आल्टो ली है, ठीक है।
तो इस चीज़ पे भी बड़ी तकलीफ़ हो रही थी कि यार देखिए कि इंडिया कितनी तरक्की कर रहा है और हम लोग देखिए कि एक यूज़ में पुरानी गाड़ी बाईस लाख रुपए की मैंने ख़रीदी, इस चीज़ की बड़ी तकलीफ़ हुई है।
बहरहाल ठीक है।
लेकिन आप लोगों को कराची की आने जाने की प्लेन की टिकट के चार्जेस भाई की तरफ से।
बहुत शुक्रिया आपका, लेकिन यह है कि मैं ऐसा नहीं कर सकता, ना हमारी ये पॉलिसी है। आपकी ये मोहब्बत नहीं, नहीं आपकी मोहब्बत है, हम आप ऐसा कर सकते हैं कि आप हमें कोई खाना खिला दें अच्छे होटल पे, खाना खिला दें, डन करें।
फिर आप भाई नहीं समझते मुझे सर, वो खाना तो वो कोई बात ही नहीं है, वो आपने अपने नसीब खाने हैं, वो इंशाल्लाह भाई आपके साथ है। जिस रेस्टोरेंट में कहोगे, जहां कहोगे, किसी को दिखाने के लिए नहीं है ये, ये दिल से वाकई आपने काम बहुत बड़ा किया।
हुँ, हुँ, हुँ।
आपकी टीम दस दिन उधर बैठी रही है अपने घर से दूर।
ऐसे ही है।
मैं इस चीज़ को समझता हूँ क्योंकि मैंने कभी लाहौर से बाहर जाना होता है आठ आठ दिन के लिए बिजनेस के लिए, तो मैं बड़ा फील करता हूँ अपने घर को, अपनी फैमिली को।
ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर करता चलूँ अ, और ऑडियंस को बताता चलूँ कि कुछ लोगों का आबिद भाई ये भी कहना था, ओ भाई उधर जाके प्रोटेस्ट करके, वहाँ पे जाके जो सा वो नारे लगा के, वहाँ पे जाके लोगों का इंटरव्यू करके कौन सा मंदिर बचा लिया या कौन सा मंदिर बचा लोगे। तो भाई बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कैमरे पे हम नहीं ला सकते या कुछ टाइम के लिए कैमरे पे नहीं ला सकते। अभी इस वीडियो के बाद या फिर कल, आज शाम को या फिर कल मंदिर के हवाले से वहाँ के जो पुजारी हैं, वहाँ के जो महाराज हैं, उनके साथ जो मेरी वीडियो आने वाली है, जिसके अंदर हम ये नारे, जिसके अंदर ये प्रोटेस्ट से हट के जो चीज़ें हमने की दस दिन में, महाराज ने उनके बहुत कोशिश की, उन मद्रासी कम्युनिटी ने बहुत कोशिश की, बहुत सा रिकॉर्ड इकट्ठा किया, वो सब चीज़ें ए टू ज़ी वो चीज़ें हम कोशिश करेंगे उनके हवाले से हम डिस्कशन करें। बहुत इंपॉर्टेंट ज़रूरत।
वो वीडियो है। मैं ये समझता हूँ जितनी भी वीडियो हमने उस मिशन को लेके बनाई उन सबसे इंपॉर्टेंट वीडियो वो है जो कि आज शाम को या फिर कल अपलोड होगी। आप ज़रूर देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा उसे ज़रूर देखिएगा ताकि आपको क्लियर हो सके।
शुएब भाई एक एक बात और, मैं आपको कॉल कर, पहले तो मुझे ये बात बताइए कि आप डर गए हो किसी से या किसी से डर के चल रहे हो, किसी से लेके खाते हो आप? शुएब भाई कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो आवाम को बतानी होती हैं। अब देखिए ना, मेरी बात सुनिए कि आप कराची गए, इधर से प्लेन की टिकट कोई सस्ती नहीं है, आपने प्रॉपर वो टिकट ली।
हम्म हम्म ठीक है, छोड़।
आप, मैं सर आपको उस चीज़ का एडवांटेज दूंगा, उस चीज़ पे मैं आपको अप्रिशिएट बार बार करूंगा, जितनी बार किसी को आग लगती है लगती रहे, मैं आपको अप्रिशिएट करूंगा।
नहीं नहीं आबिद भाई, आप मेरी बात को नहीं समझ रहे। और यार मेरी जो ऑडियंस है, बिलीव मी, कसम उठा के कहता हूँ, मेरी ऑडियंस का लेवल या कैलिबर ये ये टिकट शिकट ये वो इन चीज़ों से बहुत आगे है। और जो मुझे वो रिस्पांस मिलता है, मैं ये समझता हूँ ऐसी दस टिकटें, ऐसी बीस टिकटें भी अगर किसी को कोई देता हो उसे वो ज़रूर जाना चाहिए। और वहाँ पर जाके अगर मेरा क्या नुकसान हुआ है, मेरा फ़ायदा हुआ है, मेरे मैं ओपनली कहता हूँ।
शुएब भाई पहले मैं आपको बताता हूँ, पहले मैं आपसे करता था इतना प्यार, ये एग्जांपल दे रहा हूँ, आप बिलीव कीजिए जो आपने काम किया ना, इतना प्यार आपसे करने लगे हूँ और मेरा दिल कर रहा है कि मैं आपसे दिल से एक जफ्फी डालूँ, प्लीज़ मेरे से एक जफ्फी डालें कि आपने इंसानियत का नाम रोशन कर दिया है, आपने बताया कि इंसानियत होती क्या है।
ज़बरदस्त ज़बरदस्त, क्यों नहीं जी, क्यों नहीं, बिल्कुल ऐसे ही है,
देखिए मैं इस चीज़ को नहीं कह रहा कि वो हिंदू कम्युनिटी थी, उधर मुसलमान भी होते तो आप जब भी यही काम करते, उधर क्रिश्चियंस होते आप जब भी यही काम करते, लेकिन आपने किया क्या, pakistan का नाम रोशन किया है।
ऐसे ही है, ऐसे ही है,
pakistan की उन जगहों पे ये आवाज़ आपने पहुंचाई है कि जहां पे हिस्ट्री में कोई नहीं पहुंचा सका। आप इतनी बड़ी बात कर रहा हूँ, इस चीज़ को समझिए, मैं अपनी ऑडियंस से बात कर रहा हूँ कि जिस जगह पे pakistan की मेन स्ट्रीम मीडिया नहीं पहुँच सकी, नहीं जाना चाहते, पहुंच तो सकती है, नहीं जाना चाहते, नहीं वो पहुंचे, किसका दबाव है, किसका डर है, ये अल्लाह को पता है।
ठीक है, ठीक है, हम्म हम्म।
लेकिन आप उधर पहुंचे, आपको बड़े थ्रेट भी आ रहे थे, आपको कॉल्स भी आ रही थी, आपको फ़ोन भी, नहीं सर सुनिए, आप क्यों काटते हैं बात को, आपको थ्रेट आ रहे थे, आपको कॉल्स आ रही थी, आपका मेरा राब्ता हुआ, वो बातें जी जी
आप ठीक है, मैं आपको बता दूं यहाँ पे छोड़ें, और मुझे लाहौर से भी थ्रेट आ रहे थे, फिर वो बताएं आपके लाहौर से भी मुझे थ्रेट आ रहे थे। मैं यहाँ का लाहौरी, यहाँ का रहने वाला, और मुझे यहाँ से कॉल आ रही है कि आप वापस आओगे तो देख लेंगे। लो जी वापस आ गया हूँ, जिसने जो करना है करे ओपनली, लेकिन मर्द का बच्चा बने, सामने आके करे, पीठ से वार ना करे, तो फिर हमसे भी जो हो सका लीगल वे में या जैसे भी हम भी ज़रूर करेंगे। धमकी से डरते नहीं है, क्योंकि मैं जानता हूँ मैंने pakistan के लिए काम किया है, मैं जानता हूँ मैंने pakistan के इमेज के लिए काम किया है, इंसानियत के लिए काम किया है। अगर किसी को आग लगती है, बुरा लगता है, मैं सॉरी करता हूं, लेकिन अपने स्टांस पे खड़ा होके, मतलब आपको बुरा लगा उसके लिए सॉरी।
सर सॉरी क्यों करेंगे आप? आप एक अच्छा काम कर रहे हैं, आप एक नेक काम कर रहे हैं, किसी की इबादत गाह को आप बचा रहे हैं उधर जाके, रेखा जैसी एक औरत को आप सरेआम सबके सामने लेके आ रहे हैं कि ये क्या हो रहा है, उसके मज़हब इस्लाम के साथ शादी भी हुई मुसलमान के साथ, वो हकीका भी कर रही है, हकीका भी कर रही है, बच्चा भी है, और वो हिंदू बन के दो नंबर ही कर रही है, उस मंदिर को गिराना चाह रही है।
हम्म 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 बच्चा भी है बकायदा, ठीक है
देखिए इस जगह पे मस्जिद होती तो जब भी हम लोगों ने ऐसे खड़े हो जाना था।
ठीक है,
तो ये हिंदुओं का जो हुआ है वो हिंदू हमारे हैं भाईजान, वो कोई से नहीं आगे।
क्या बात है आबिद भाई, आपको भी केस का टोटल नहीं ना पता, डिटेल में नहीं पता, ऐसे ही ऑडियंस को भी उस तरीके से नहीं पता। जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें पता चलेगा। आपको क्या लगता है अकेली रेखा ये सब कुछ कर रही होगी? अगर ऐसा है भाई, उसके पीछे बहुत बड़ा एक लैंड माफिया है, जो खबर के मुताबिक जो हमने वहाँ पे रिसर्च की, वहाँ पे देखा, वहाँ पे बिल्डर्स हैं, इवन पॉलिटिशियंस वहाँ पे इन्वॉल्व हैं, जो हमें पता चला है। वहाँ के महाराज ने बोला, मद्रासी कम्युनिटी ने ये बोला और हम हैरान रह गए। हमने जब जब इसके ऊपर रिसर्च की, ऐसा नहीं है कि एक रेखा खड़ी है और बस ये ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं पीछे।
रेखा तो पैसों पे बिकी हुई थी, जो इसके पीछे कैलिबर थे, जो इसके पीछे चेहरे थे ना, वो लोग पैसों के पीछे ये नहीं हो रहा था, एक इंतहा पसंदी हो रही थी मज़हब को लेके।
हम्म हम्म
और आप ठीक है वो खुल के बातें नहीं कर सके ना, आपने वो खुल के, क्योंकि आप इंतशार नहीं फैलाना चाहते, लेकिन जो सच है वो लोगों को नज़र आता है और लोग समझते हैं चीज़ को लेके।
ठीक है,
तो हमें चाहिए, देखिए भाई, हमें चाहिए कि हम किसी के मज़हब को तकलीफ़ ना दें, किसी को तकलीफ़ ना दे।
बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ हाँ ऐसे ही है।
देखिए, कभी आपने ये सुना है कि हिंदू ने pakistan में हमें ये तकलीफ़ दे दी या हिंदू ने हमारे अगेंस्ट ये काम कर दिया?
हाँ, ये बड़ी हैरत वाली ये हैरत वाली बात है। ख़ास तौर पे हम pakistan की बात करते हैं, कभी ऐसी खबर आई हो जी हिंदू ने पाकिस किसी मुसलमान को ये कर दिया या हिंदुओं ने कि, किसी मस, मस्जिद को गिरा दिया, शहीद कर दिया, pakistan की बात कर रहा हूँ। तो फिर एक साइड पे हम ये कहते हैं कि सब इक्वल हैं, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, सब इक्वल हैं। तो फिर अगर ज़्यादती होती है, कोई ऐसा वाक़या होता है, तो मिनॉरिटीज़ के साथ ही क्यों होता है? क्या इस वजह से होता है कि वो कम है या इस वजह से होता है कि pakistan में लॉ एंड ऑर्डर नहीं है?
सर, हिंदू वापस जाने के बारे में सोच रहे हैं, उन्होंने अपने पासपोर्ट जमा करवा दिए हैं।
आबिद भाई एक चीज़
वो कहते हैं कि हम इधर सेफ नहीं हैं, हम इधर से निकलना चाहते हैं, हमारी इबादत गाहें महफूज नहीं हैं।
ठीक है, ये आपने आपने शायद जिस किसी हिंदू से बात की हो या किसी हिंदू की वीडियो देखी हो, सुनी हो, मे बी उसका ये स्टांस हो। बिलीव मी, मैं जहाँ पे गया हूँ, इंटीरियर सिंध गया हूँ या फिर यहाँ पे कराची में जब गया हूँ, जहाँ पे उन्होंने ये बोला कि भाई अगर हमने छोड़ के जाना होता तो आज भी हमारे पास ऑप्शन मौजूद है और 1947 में भी ऑप्शन मौजूद थी, लेकिन हमारी ये जमन जन्मभूमि है, ये हम यहाँ पे पैदा हुए हैं, हम कभी नहीं छोड़ के जाएंगे।
अच्छा, ज़मीन से प्यार करते हैं वो।
सिंधु नदी को की वो बात करते हैं कि हम नहीं बोल जाएंगे। और जिस मंदिर में हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे, 1500 साल पुराना मंदिर है, 1500 साल पर, वो कभी भी नहीं छोड़ के जाएंगे।
अब 1500 साल पहले किसी ने सोचा था कि pakistan 75 साल पहले pakistan बना है?
ऐसे ही है,
तो 1500 साल पहले किसी को पता था कि pakistan है या pakistan का नाम भी होगा?
ठीक है,
इसका मतलब ये है कि pakistan का नक्शा बनने से पहले, pakistan का नाम सोचने से पहले भी वो मंदिर था, वो हिंदू कम्युनिटी थी।
था, ठीक है,
तो हमें उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, उसकी ऑनर करनी चाहिए। और यकीन कीजिए पूरी दुनिया में हमारा इमेज अच्छा होगा।
ऐसे ही है।
पूरी दुनिया में लोग देखें ना, इस्लाम को लोग जैसे बदनाम करते हैं, मुसलमानों को जलील किया जा रहा है।
शायद वो हमारी हरकतें इस तरह की किसी की हो जाती है,
सर वही कह रहा हूँ ना कि मुसलमानों की गद्दारियों की वजह से, इनकी दो नंबरियों की वजह से, इनके झूठ की वजह से इन्हें जो है ये बनाया जा रहा है, पूरी दुनिया के बीच में बताया जा रहा है।
ठीक है, लेकिन अच्छे लोग हर जगह पे आबिद भाई, अच्छे लोग भी
इस काम से, जो काम आपने किया है, इस काम से मुसलमानों की इज्जत भी होगी, मुसलमानों का नाम भी रोशन होगा और मुसलमान जो है ना, अब आप जैसे लोग कह सकते हैं कि यार हम हिंदुओं के साथ खड़े हुए हैं, मेरे जैसे खड़े, मेरे जैसे बात कर सकते हैं कि यार हमारे दोस्त भी इंडिया के साथ और इंडिया सॉरी हिंदुओं के साथ खड़े हुए हैं pakistan के बीच में, और मैं भी खड़ा हूँ।
तो मैं
और शोएब भाई जिस जगह पे भाई की ज़रूरत पड़े आपने सिर्फ एक आधी कॉल करनी है, भाई पहुंचे। इख्तलाफात हमारे अपनी जगह पे हैं, लेकिन इन जगहों पे मैं इंशाअल्लाह आपके साथ रहूंगा और हमेशा आपके साथ रहूंगा।
ठीक है, ऐसे ही है। ले खैर कोई मसला नहीं, इख्तलाफात नहीं, एक ही इख्तलाफ है हमारा, जो कि मतलब यह है कि मैं अपना एक स्टांस रखता हूँ, आप अपना रखते हैं। आबिद भाई थोड़ा सा इस चीज़ पे डिस्कस करते हैं, क्या वजह है? मतलब मैं ये समझता हूँ कि अगर हम वहाँ पर गए, हमने काम किया, ना सिर्फ ऑडियंस ने, वहाँ के मद्रासी कम्युनिटी ने, हिंदू जो कि पाकिस्तानी है उन्होंने अप्रिशिएट किया, यहाँ से बहुत से लोगों ने, मुझे लाहौर से मुसलमानों ने बहुत ने अप्रिशिएट किया। हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया क्यों नहीं जाता? हमारे जो दूसरे मतलब जो लोग हैं जो काम कर सकते हैं वो क्यों नहीं करते? क्या वजह है? आपको नहीं लगता कि अगर वो करेंगे pakistan का इमेज बेहतर होगा?
देखिए इस बात का मैं बड़े सिंपल लफ्ज़ों में जवाब देता हूँ कि आप किसी हिंदू से उधर बात कर रहे थे तो वो अपनी लैंग्वेज में कहता है माशाअल्लाह, अस्सलाम वालेकुम, मतलब मुसलमानों की वर्डिंग यूज़ करता है। अब इस चीज़ से आप अंदाज़ा कीजिए कि उन लोगों को ये चीज़ें करनी पड़ती हैं, उनके लिए मजबूरी है। अगर वो बाहर निकल के अस्सलाम वालेकुम नहीं करेंगे तो लोग उनसे नफ़रत करेंगे। आप इस चीज़ को देखिए ना कि वो कितने मज़लूम और कितने बेचारे हो चुके हैं pakistan के बीच में कि लोग उनके बर्तनों में पानी पीना पसंद नहीं करते। आपने देखा नहीं कि लोग अपने बर्तन अलग रखे हुए हैं, हिंदुओं के अलग रखे हुए हैं।
कहीं कुछ इलाकों में ऐसा है, कुछ इलाकों में मतलब मैंने तो, अगर मैं अपनी बात करता हूँ, मैंने तो खाना खाया बैठ के, आपसे पूछूँ आपसे पूछूँ कि आप नहीं खाना खाएंगे?
सर मैं उनके घर रहना भी पसंद करूँगा, उनके साथ खाना खाना भी पसंद करूँगा, उनके साथ
तो फिर तो फिर ये तो ना ना कहें कि मुसलमान साहब कुछ लोग
सर हैं, आप समझ नहीं रहे हैं मेरी बात को। जो आप ये इधर तो पढ़ी लिखी कम्युनिटी है ना, पढ़े लिखे लोग भी जो है ना वो भी थोड़ा सा इस बात से पीछे हटते हैं।
ठीक है,
और आप चले जाइए दूसरे शहरों में जहाँ पे पढ़े लिखे लोग, जी, जहाँ पे पढ़े लिखे लोग कम हैं।
हाँ, अंदरून
आप देखिए एक वो गन्ने का जो रो होता है उसकी रेड़ी के ऊपर जो है ना वो एक हिंदू आ गया, एक हिंदू आ गया और उसने बताया नहीं कि मैं हिंदू, वो शीशे के गिलास में उसने वो पी लिया।
लिया।
जब वो उन्होंने आपस में बातें की तो लोगों को पता चला कि यार इनकी लैंग्वेज हिंदुओं जैसी है। उन्होंने पूछा आप कौन हो? उसने कहा यार मैं हिंदू। उसने उसी टाइम वो गिलास पकड़ के ज़मीन पे मार दिया।
ठीक है।
तो इन चीज़ों से देखिए हमने इंसानियत में फ़र्क नहीं डालना, हमने इंसानों में फ़र्क नहीं डालना। इंसान तो अल्लाह के बनाए हुए हैं ना, उसी खुदा को वो मानते हैं, उसी खुदा को हम मानते हैं। नाम खुदा का चेंज कर दिया हिंदुओं ने, मुस्लिम ने, क्रिश्चियंस ने, इस सब ने खुदा का नाम चेंज कर दिया, लेकिन बंदे तो उसी खुदा के हैं ना सभी।
ऐसे ही है। आबिद भाई मैं एक चीज़ नोट की, ए, मतलब मेरा चैनल अब pakistan में, ख़ास तौर पे कराची में, क्योंकि वहाँ पे मैंने काम किया, स्ट्रीट में जाके मैंने जो सा प्रोटेस्ट किए, वहाँ पे मेन एरियाज़ में जाके प्रोटेस्ट किए, वहाँ पे पहले दिन गया, दूसरे दिन गया, तीसरे दिन गया, लोग ये कहने लगे कि भाई आप जो सा बड़ी कम्युनिटी की आवाज़ उठा रहे हो, मिनॉरिटीज़ की आवाज़ उठा रहे हो, आपको पता है, और आप बड़ा इंडिया इंडिया करते हो, आपको पता है कि इंडिया में मुसलमानों के साथ क्या हो रहा है। एक मेरी बात सुने, क्या ये कोई लॉजिक है कि इंडिया में पहले नंबर पे तो जो मैंने इंडियन से बात करता हूँ, मुस्लिम से बात करता हूँ, वो तो कहते हैं हम अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फिटफाट हैं।
लेकिन let's suppose मान भी लिया, मान एक सेकंड के लिए let's suppose वहाँ पे कुछ हो भी रहा है, तो भाई इसका क्या मतलब है कि हम यहाँ पे करेंगे? एक बात है।
देखिए यहाँ ये चीज़ अब आप देखिए, इंडिया से वो लड़के, आपका इंटरव्यू मैं देख रहा था कि दो लड़के थे इंडिया से स्टडी करके आए थे, वो हिंदू थे वो लड़के।
हाँ, हिंदू थे, वो
अब मुझे ये बताइए कि वो आके अगर कोई ऐसी बात होती तो आपके चैनल पे बता रहे होते कि यार ऐसा कुछ हो रहा है।
हम्म
और हमें देखिए, हम पाकिस्तानी हैं, हमने पाकिस्तान को देखना है, पाकिस्तान में क्या हो रहा है, इंडिया में क्या हो रहा है। भाई चले जो देख लो जाके इंडिया में क्या हो रहा है।
ऐसे ही है,
तो आप ये फजूल की बातें जो है ना अजीबो गरीब आप करते हो। पहले पाकिस्तान को देखो, पहले पाकिस्तान के बारे में सोचो।
ठीक है।
इधर ही कश्मीर बना हुआ है, इधर ही सारे दहशतगर्दियाँ हो रही हैं, इधर ही झगड़े हो रहे हैं, इधर मुसलमान ही खुश नहीं है। अभी देखिए मुहर्रम चल रहे हैं, मुहर्रम में जो हमारे जी सर, मुहर्रम में जो हमारे जुलूस निकल रहे हैं, जो सारे हो रहे हैं सिलसिले, हम तो अपने मुल्क में रह के वो आज़ादी से नहीं मना सकते।
अटैक भी हुआ है बाकायदा केपीके में मुहर्रम के दिनों में। हाँ हाँ।
हम लोग इंडिया की बातें मुंह उठा उठा के हम लोग करते हैं।
और और जिस कश्मीर की बात करते हैं, अभी खबर से याद आया, जिस कश्मीर की हम बात करते हैं मुसलमानों को आज़ादी नहीं, ये चीज़ है वो चीज़ है, तो वहाँ पे अभी जो सा बाकायदा तौर पे आठ मुहर्रम को लेके एक बहुत बड़ा जुलूस निकला है, जिसकी
तो कश्मीर से ज़्यादा, कश्मीर में पाकिस्तान से ज़्यादा आज़ादी फिर कश्मीर में है ना। इधर तो फ़ौज भी है, इधर पुलिस भी है, इधर पूरे रोड ब्लॉक किए हुए हैं, इधर पता नहीं क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा।
वो तो सिक्योरिटी रीज़न है, लेकिन यह है कि थोड़ा बहुत हमें इन चीज़ों के ऊपर काम करने की ज़रूरत है।
तो सर हमने इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान बनाया था।
ऐसे ही है,
अगर पाकिस्तान बना के भी आपको सिक्योरिटी की, फ़ौज की और पुलिस की ज़रूरत है ना, तो फिर क्या किया आपने पाकिस्तान बना के? आप समझिए ना, पाकिस्तान इसलिए बनाया था कि हम उधर अपनी इबादत जो है ना करेंगे, आज़ादी से सारे सिलसिले करेंगे।
ठीक है, आज़ादी से कर सके।
जब आप आज़ाद ही नहीं हुए, जब आप अपने इबादत खुल के कर ही नहीं सकते हो, तो फिर क्या फ़ायदा हुआ हमें इन चीज़ों को लेके।
हम्म हम्म
और पाकिस्तान इस टाइम जिस लेवल पे हमें ले आए हुए हैं ना, जिस लेवल पे हमें कर दिया गया हुआ है, ये सर चंद महीने गुजर लेने दें, सांस लेनी मुश्किल हो जाएगी आम आदमी के लिए।
ठीक हो गया। लेकिन अल्लाह ताला खैर करे, हमारी ये कोशिश है, दुआ है, हम हम ये दुआ करते हैं कि पाकिस्तान कल ही बेहतरी की तरफ चला जाए, लेकिन वो जाएगा डेफिनेटली, सिर्फ दुआ से नहीं, प्रैक्टिकली कुछ करेंगे।
सर बेहतरी जब होगी, बेहतरी जब होगी कि जब उसके लिए कोई करने वाला नज़र आ रहा हो, जो मुहिब्बे वतन नज़र आ रहा हो।
ठीक है।
यहाँ तो हमें चोर डाकू नज़र आते हैं, लुटेरे नज़र आते हैं कि जिनके हाथ में पावर आनी चाहिए और ज़मीनें भी अपने नाम, इधर वो भी अपने नाम और वो भी अपने नाम। सिर्फ वो लोग आते हैं अपने लिए, वो मुल्क के लिए नहीं आते।
नहीं आबिद भाई, अब मैं जब अब जब मैं ग्राउंड लेवल पे जाके रिपोर्टिंग करता हूँ, ये बड़ी बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो शायद आपने पहले नहीं सुनी होंगी, पब्लिक रिएक्शन देखे होंगे, लेकिन जब हम सोशल एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, लोगों से इंटरेक्शन, प्रॉपर कम्युनिटीज़ के साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं, तो मुझे एक चीज़ का ये भी अंदाज़ा हो रहा है कि अगर किसी के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है या अगर पाकिस्तान की ये सिचुएशन है, तो शायद उसमें पाकिस्तान के लोगों की, पाकिस्तान के पब्लिक का बड़ा हाथ है। देखें, नाइंसाफ़ी हो रही है, हम बोलते जाएंगे, कुछ करेंगे नहीं, मतलब हमारा कानून इजाज़त देता है कि भाई प्रोटेस्ट करो, हमारा कानून इजाज़त देता है कि पीसफुल प्रोटेस्ट करो, ना सिर्फ प्रोटेस्ट करो बल्कि गलत को गलत और सही को सही बोलो। लेकिन हम ये करते हैं गवर्नमेंट गलत, गवर्नमेंट गलत, वोट फिर हम चाहे जिसको मर्जी दे दें, हमें भी ठीक होने की ज़रूरत है। और ये मैं मैं अपनी और इनकी बात नहीं कर रहा, पूरे पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। जो मैं कराची गया, मैं कश्मीर गया, मैं सिंध गया, मैं लाहौर में होता हूँ, गुजरांवाला में होता हूँ, गुजरात में होता हूँ, जहाँ जहाँ पे भी रिकॉर्डिंग करता हूँ, यही चीज़ महसूस करता हूँ कि अगर गलत होता देख रहे हैं तो हम साथ नहीं खड़े होते, तब ही हमें चीखें निकलती हैं, तभी हमें रोना आता है जब हमारे साथ गलत हो।
शायद हमारे साथ गलत हो ही ना कि अगर हम किसी और के साथ गलत होता देख ना सकें तो फिर हमारे साथ भी गलत नहीं होगा। क्या कहते हैं?
आपने बिल्कुल सही बात की कि जब आप गलत करोगे तो गलत होगा, लेकिन हमें सबसे पहले अपने हुक्मरानों को अच्छा करना चाहिए। सर आप बात को समझिए, हमें वोट बड़ा सोच समझ के देना चाहिए और अल्लाह से ये दुआ करनी चाहिए, आज आज नौवीं मुहर्रम है, कि हमें मोदी जैसी पॉलिसीज़ वाला कोई शख्स मिल जाए जो हमारे
हम्म हम्म। मोदी साहब आ ही गए हर इस वीडियो में भी मोदी साहब आ ही गए हैं।
सर जो सच है वो बताऊंगा ना कि मोदी साहब अपने लोगों के साथ संसेर हैं यार, और ऐसी पॉलिसीज़ हैं, उस बंदे का ऐसा दिमाग है कि वो अपने इंडिया को कहाँ से कहाँ ले जाता है।
ठीक है, अभी उन्होंने पता है क्या स्टेटमेंट दी है?
वो
ये तो मैं चाह रहा था, मैं उस टाइम कराची में था, नहीं तो मैं चाह रहा था ये इस इस टॉपिक के ऊपर आपके साथ वीडियो की जाए। उन्होंने बोला है इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ने कि अगर मैं तीसरी दफ़ा भी पावर में आता हूँ, मेरी गवर्नमेंट आती है, थर्ड टेन्योर होता है, तो मैं इंडिया को दुनिया की तीसरी बड़ी इकानमी बना दूंगा। मतलब मेरी थर्ड टेन्योर और इंडिया थर्ड लार्जेस्ट इकानमी।
मैंने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि अगर मोदी साहब आठ साल और गुजार गए, इंडिया की खुश नसीबी होगी और इंडिया दुनिया के पहले दूसरे नंबर पे आने वाली कंट्री बन सकती है।
हाँ ठीक है, ठीक।
अभी मैं एक अरसा पहले जब मोदी साहब की बात कर रहा था तो लोग ना मेरे ऊपर हंसते थे और मुझे बुरा भला कहते थे।
आज तो हमारे हमारे मिनिस्टर इवन शहबाज गिल साहब की बात करें जो कि मिनिस्टर रह चुके हैं और आजकल वो यूट्यूबर हैं, जर्नलिस्ट हैं।
आज हर बंदा ही मोदी मोदी करने लग गया हुआ है। जी सर। फिर मैं एक एक बात ये किया करता था कि इंडिया चाइना से ऊपर जाएगा और जाने वाला है। कई लोगों ने मजाक उड़ाया, वो चाइना जो है वो चाइना एक क्लास है, चाइना पता नहीं क्या है और चाइना बहुत बड़ी चीज़ है।
हाँ ठीक है,
लेकिन आज सब अपने मुंह से ही कहने को दुनिया की इंडस्ट्री चाइना में आ गई हैं, कार की इंडस्ट्री
चाइना से शिफ्ट हो रही है, नो डाउट चाइना भी एक क्लास है, हमें मानना चाहिए। एक तो हमारा दोस्त भी है, चाइना क्लास है, लेकिन बड़ा टक्कर दे रहा है इस टाइम।
क्लास है, लेकिन सर टक्कर ऐसी दे रहा है क्योंकि इंडिया के इंजीनियर पूरी दुनिया में माने जा रहे हैं।
हम्म,
इंडिया की पढ़ाई, हमारी स्टडी तो मानी नहीं जाती, हमारी स्टडी को तो कोई मानता ही नहीं है कि हमारी डिग्री को कोई नहीं मानता।
ऐसे ही
इंडिया की डिग्री ऑस्ट्रेलिया में भी मानी जाती है, इंडिया की डिग्री हर जगह पे मानी जा रही है, इंडिया का वज़ीर आज़म हर जगह पे माना जा रहा है।
इवन इवन एक यहाँ पे मैं एक दो दिन पहले इंटरव्यू कर रहा था जहाँ पे मुझे ये कहा गया कि एक वो वकील साहब थे, एडवोकेट थे, उन्होंने ये बोला कि भाई हम डिग्री एडवोकेट लॉ करके मैं किसी फॉरेन कंट्री यूके में या I think London में गया और वहाँ पे मुझे वेटरी का काम करना पड़ा। मतलब ये हमारे लिए हैरत वाली बात है। खैर यही चीज़ें हैं, हमें एट the and किसका सोचना है? पाकिस्तान का सोचना है।
जी,
हमें एट the and किसकी बेहतरी के लिए काम करना है?
सिर्फ पाकिस्तान के।
पाकिस्तान के लोगों की बेहतरी के लिए काम करना है। लेकिन वो तभी होगा जब हम हकीकत को मानेंगे, जो गलत है उसे गलत बोलेंगे, जो सही है उसे सही बोलेंगे। अगर हम यही सोच रखेंगे कि वो दुश्मन, ये दुश्मन, वो दुश्मन, चाहे वो जितना भी डेवलपमेंट की तरफ चला जाए उसकी तारीफ नहीं करनी। इवन अपने पाकिस्तान में ही अगर कहीं कुछ गलत हो रहा है तो तब तक नहीं खड़े होना जब तक वो हमारे साथ खुद नहीं गलत होगा, तो शायद तब तक पाकिस्तान बेहतरी की तरफ नहीं जाएगा। हमें हकीकत में अगर पाकिस्तान से प्यार है तो पहले गलतियों को मानने की ज़रूरत है, फिर उसे हम सुधारेंगे। जब हम गलतियों को मानेंगे ही नहीं तो ना ही सुधार पाएंगे और ना ही बेहतरी की तरफ जा पाएंगे। ये थी आज की वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी? मतलब मैं अब लाहौर में आ चुका हूँ, प्रॉपर आपको वीडियोस यहाँ पे देखने को मिलेंगी, लेकिन ये वीडियो आबिद भाई के साथ ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और जो सेव मंदिर सीरीज़ की लास्ट वीडियो है वो ऑलमोस्ट हम कवर कर चुके हैं, कंप्लीट कर चुके हैं, लेकिन जो हमने विद डाटा विद रिकॉर्ड चीज़ें कवर की हैं वो आपको आज शाम को या कल सुबह वीडियो प्रॉपर देखने को मिलेगी। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होगी, उसे ज़रूर देखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट, अल्लाह हाफिज़।